गुजराती स्टाइल farsi Poori या फिर masala mathri. बहुत ही आसान है बनाना, गेहूँ के आटे से बनाएँगे और आप इसे स्टोर करके एक महीने तक आराम से खा सकते हैं। दिखने में ये डिश जितनी सिंपल है, खाने में उतना ही मसालेदार, उतना ही चटपटा और ये क्रिस्पी नाश्ता आपको बहुत ही पसंद आएगा, तो आप इसे किसी भी त्यौहार में भी बना सकते हैं।
तो चलिए आज की दिवाली स्पेशल रेसिपी शुरू करते हैं।
इसे बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक परात में दो कप गेहूँ का आटा ले लेंगे। आप इसमें गेहूँ के आटे का ही इस्तेमाल करें, मैदा वगैरह नहीं यूज़ करें। फिर हम इसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल की जगह आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो चम्मच तेल काफ़ी है मोइन के लिए। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दें, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच Garam masala पाउडर, आधी छोटी चम्मच हींग डालें। हींग से इसमें बहुत अच्छा स्वाद आता है।
एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और कसूरी मेथी डाल देंगे।
तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी को आप ऐसे हथेलियों पे रगड़ के इसमें ऐड करें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो कसूरी मेथी आप इसमें ज़रूर डालें। तो यहाँ पे ये कसूरी मेथी का जो स्वाद है वो इसमें आ गया है। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे और जैसे ही तेल मसाले अच्छे से आटे में मिक्स हो जाएँगे ना, तब हम इसमें पानी डाल के इसका एक डो बना लेंगे। कितनी सिंपल रेसिपी है, जस्ट इमेजिन कीजिए कि आटे में बस आपको मसाले ऐड करने हैं, थोड़ा सा तेल डालना है और इसके बाद पानी डाल के इसका एक कड़ा डो गूंद लेना है। तो यहाँ पे मसालों की वजह से डो का जो कलर है वो ऐसे येलोइश आएगा, ये देखिए। तब हम क्या करेंगे, इसे ढक देंगे और पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। पंद्रह मिनट होते ही हम क्या करेंगे, इस डो को वापस एक बार गूंद लेंगे। तो यहाँ पे डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है, ये देखिए। तो अब हम इसकी लोई बना लेंगे और चलते हैं पूरी बनाने के प्रोसेस में, यानी masala mathri. तो आप चाहिए तो छोटी-छोटी लोई बना के और उसे रोल करके ये पूरी बना सकते हैं, नहीं तो शॉर्टकट तरीका में आपको क्या करना है कि एक बड़ी लोई बनाना है और यहाँ पे रोलिंग बोर्ड पे थोड़ा सा तेल लगाए और उसके बाद हम इसे बेल लेंगे। मतलब एक बड़ी रोटी बना के और उसके बाद उसके पीसेस कर लेने हैं। तो ये तरीका ज़्यादा सिंपल है और सारी आपकी farsi Poori या फिर मठरी जो है वो बराबर शेप में बनेगी। तो आप इसे जितना ज़्यादा पतला रोल करेंगे उतना ही अच्छा ये बनेगा। यहाँ पे हम चाकू से ऐसे इसके ऊपर होल कर देंगे ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो ये फूले नहीं, मतलब इसमें स्टीम क्रिएट नहीं हो। अब किसी बॉटल के ढक्कन से या फिर कुकीज़ कटर से आप इसे ऐसे काट लें, ये देखिए। तो इसको बनाते वक्त आपको क्या ध्यान रखना है कि मोइन डालना है आटे में, गूंदने के बाद इसे 10 मिनट रखना है और उसके बाद जब आप इसे बेलें तो पतला, और जितना पतला रोल करेंगे आपकी farsi Poori उतनी ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी। और यहाँ पे जब आप इसे रोल करें तो इसमें होल करना बिल्कुल नहीं भूलें, नहीं तो ये पूरी फूल जाएगी गोलगप्पे की जैसे और बाद में सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे जब आप इसमें होल कर देंगे ना तो फ्राई होने के बाद इसमें स्टीम क्रिएट नहीं होगा और ये दोनों साइड से क्रिस्पी रहेगा और अच्छा बनेगा। तो हम क्या करेंगे कि सारी पूरियों को ऐसे पहले कट करके निकाल लें और उसके बाद एक ही साथ फ्राई करें। तो यहाँ पे ये देखिए, एकदम जैसे गोलगप्पे की पूरी बनती है ना, वैसे ही हम इसे ऐसे बेल के निकाल लेंगे।
तो यहाँ पे हमारी farsi Poori रेडी है फ्राई होने के लिए। अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो कढ़ाई में मैंने तेल पहले से गर्म होने के लिए रखा था। यहाँ पे ये farsi Poori है, तेल जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो, इस बात का ध्यान रखें। इसे आप धीमी आंच पे फ्राई करें तभी ये ज़्यादा क्रिस्पी रहेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए तेल का टेम्परेचर आप देख सकते हैं ना कि बहुत ज़्यादा बबल्स नहीं आ रहे हैं और एकदम लो फ्लेम पे आप इसे ऐसे पलट पलट के फ्राई करें। Farsi Poori जो है जितना ज़्यादा फ्राई करेंगे उतनी ही ज़्यादा क्रिस्पी रहेगी और ज़्यादा दिन तक ये ऐसे खस्ता रहेंगे, सॉफ्ट नहीं होंगे। जैसे इसका कलर गोल्डन ब्राउन आ जाएगा हम इसे निकाल लेंगे। तो आप इसे फ्राई होने के बाद स्ट्रेनर पे निकालें ताकि इसका स्टीम भी निकल जाए और ऑयल भी नीचे से निकल जाए। तो यहाँ पे सेम तरीके से हम सारे farsi Poori को फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करते वक्त आपको क्या ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम लो रखना है, बहुत ज़्यादा तेल गर्म नहीं हो। अगर तेल ज़्यादा गर्म हो गया है तो गैस को बंद कर दे आधे मिनट के लिए और उसके बाद ऑन रखें और इसे दोनों साइड से पलट पलट के ऐसे फ्राई कर ले। तो यहाँ पे आप देखेंगे ना तो एकदम ऐसे गोल्डन कॉइन जैसे दिखेंगे, ये देखिए। जब आप इसे फ्राई करके निकालेंगे तो इसके ऊपर आपको थोड़ा सा ऑयल दिखेगा, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये ऑयल पूरा ड्राई हो जाएगा। ये देखिए। तो जब आप इसे फ्राई कर लेना तो इसे ऐसे पंखे के नीचे थोड़ी देर के लिए रख दें और उसके बाद आप इसे एयर टाइट जार में भर के आप इसे स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये farsi Poori जो है वो ठंडा हो चुका है। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है ना, एकदम क्रिस्पी, एकदम गोल्डन कॉइन जैसे। तो आप इस masala mathri या गोल्डन कॉइन्स या फिर farsi Poori को स्टोर करके एक महीने तक आराम से खा सकते हैं। ये बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होता है, बहुत ही ज़बरदस्त लगता है और क्रिस्पी तो इतना कि क्या बताऊँ। ये देखिए, है ना। तो आप इस सुपर टेस्टी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।